नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट टुनाइन न्यूज और स्वागत आफ सब का हमारे शानल में एक बार पर से आज का ये हमारा खास कारिकरम हम लेकर आए हैं आफ सब के बीच पब्लिक पेस जहां हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के उपमुख्य मंत्री ब्रजेश पाठक के बारे में उनकी पतनी उनके बच्चे उनके नीजी जीवन उनके राजमितिक सपर और मुख्य मंत्री योगी आदित्यनात के साथ उनके नए सपर पर हम बात करेंगे ये तो आप जानते ही हैं हार चुनाव में हार का सामना करने के बावजूद केशो प्रसाद मौर्या दुबारा से उपमुख्य मंत्री के बद पर शपत लेते वे नज़र आए योगी 2.2 केबिनिट का हिस्सा बनते नज़र आए लेकिन पिशले बार की तरह ही दो दो उपमुख्य मंत्री बनाए गए है यानि कि दूसरे टिप की सियम बन गए है ब्रजेश पाथक अब ब्रजेश पाथक जो है कानून मंत्री के तौर पर उत्तर प्रदेश में कारेभार योगी सत्ता के बक्त और रड़ी संभाल रहे थे उनको सपोर्ट करती रही है उनकी बेटियों की बात की जाए बेटों की बात की जाए तो फिलहाल उनकी नीजी जीवन के बारे में बहुत ही जादा लोग नहीं जानते हैं तो उनकी बारे में आज हमारे इस खास प्रोग्राम पब्लिक पेस में कुछ बाते हम आपकी बीच शेयर करेंगे, उनकी एजुकेशन के बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे आप सब के बीच इक्वालिफिकेशन और शुरुवाट से ही राजनीती में बिजेश पाठक का रुच्छान कुछ ऐसे रहा है शिक्षा के समय से ही उन्होंने राजनिती सपर की जैसी पारी शुरू की इसी कारण से योगी अधित्यनात के पसंदीदा मंत्री वो बने और तो और उनके परिक्षा भी जो हुआ परिक्षा परिनाम में वो सपल हुए नाकाम नहीं हुए जो योगी अधित्यनात के योगी 2.2 कैबिनेट का हिस्सा बने ये विनेट मंत्री विजेश पाठक के बारे में कुछ ऐसी बाते आपको बताएंगे उनकी जीवन की राजनितिक सफर के बारे में बात करेंगे आए जानते हैं हम बावन जोनेता मंत्री मंडल का हिस्सा बने है यूपी में उनमें ब्रिजेश पाठक का नाम भी क्यों चट्रा में है देखिए इसके लिए ये खास रिपोर्ट इसमें कोई शक नहीं कि योगी सरकार 2.2 इस बार अपने कैबिनेट में कई ऐसे नेताओं को जगहा देती नजर आई है भाजपा सरकार जिसमें ब्रिजेश पाठक एक ऐसा नाम है जिनसे बहुत ही जादा उम्मीदें सीम योगी आदित्ते नाथ और साथ साथ में भाजपा मंत्री मंडल को है योगी 2.2 कैबिनेट का हिस्सा बनाते वे उप मुख्य मंत्री का पदभार सौपा गया है केशो प्रसाद मौरे के अलाबा ब्रजेश प पाठक को इस बार डिप्टी सीम बनाए गया कि राजमेतिक सफर के बारे में आपको शायद मालूम ना हो ब्रजेश पाठक ने शातर जीवन से ही अपने राजमेतिक सफर की शुरुवात कर दी थी उनकी बारे में बात की जाय तो उत्तर प्रदेश में भार्टी जन्ताफा पाठी की सरकार में इस बार केश्यों प्रसाद मौरे की बराबर डिप्टी सीम का दर्जा उन्हें दिया गया उनकी कारेभार से प्रसंद्य भाजपर सरकार्निये पैसला लिया ब्रजेश पाठक के हम यहां पनीजी जीवन की बात करना चाहेंगे थोड़ा सा आपको बतान चाहेंगे ब्रजेश पाठक की बारे में की कैसे लखनों में ताकत कम योगी कबिनेट 2 को लेकर खबरे आने लगे इस तरह की ब्रजेश पाठक की आने के बाद जी यहां इस बार राध्धानी लखनों की ताकत कम हो गई प्रते निदिव पर कैंची चलाई और इस बार योगी कैबिनेट में लखनों से एक मात्री विधायक को ही जगह दे लखनों के हाथ में सिर्फ एक उपमर मुखी मंत्री का पद आया है विशली सरकार में लखनों की साथ मंत्रियों को कैबिनेट में जगह मिली थी तो लखनों से इस बाफ ता आपको बताना चाहेंगे ये खबर आये जिसके कारण काफे जादा शायद आप सब को हैरानी हो लेकिन चलिए ब्रजेश पाठक के बारे में जब बात हो रही है तो थोड़ा सा इनके बारे में हम आपको अपने इस खास्ट रिपोर्ट में यहा सिवार के बारे में 25 जून साल 1974 में जन्वे ब्रजेश पाठक उत्तर प्रदेश की सतर्वे विधान सभा चुनाव में इस बाजीत के बाद गिप्ती सीयम बन गया है अगर उनकी पत्नी के बारे में बात की जाए तो बताया जाता है कि किस तरह से यहां पर इस वक्त उनकी पत्नी के बारे में काफी चर्चा है जी हां यहां शायद आप सब को मालूम ना हो लेकिन उनकी पत्नी के संपत्ती को लेकर काफी चर्चा रही है और इसमें कोई शक नहीं कि उनके बारे में जान कर लो काफी हैरान चंता भी हैरान हो गई है और य वोड़ा से डीटेल हम आप सबको जरूर देना चाहेंगे ब्रजेश पाठक के बारे में उनकी पत्नी के बारे में बताते वे जो की संपत्ती के मामले में किसी से कम नहीं बताए जाती है ब्रजेश पाठक की पत्नी की बात की जाए तो बताया जाता है कि हत्यार की लाइसेंस रहत्यार रखती हैं ब्रिजिश पाठक की पत्नी और उनके बारे में कुछ और अगर बात की जाए तो उनके बारे में ये भी आप सब को बताना चाहेंगे कि केमिनेट मिनिस्टर मनें ब्रिजेश पार्थक की पत्नी के बारे में ये बताया जाता है कि इस वक्त लोगों को हैरानी होगी जानकर समपति में वो किसी भी मंत्री की पत्नी से इतनी कमजोर नहीं है कई इविन फंक्शन में बिजेस पार्ठक के साथ उनकी पतनी नम्रता पार्ठक को स्पॉट किया गया जिस देबाखी के साथ जनता की समस्याओं का निवारन करने के लिए हमेशा बिजेस पार्ठक तयार रहे हैं जो सियासत में यूपी के सियासत में बहुत ही बड़ा नाम ह उनकी बात की जाए तो आपको यहां बताना चाहेंगे लग 9-114 मद्धे विधान सभा से उनी टिकट मिला और विधान सभा में वो पहुचे साल 2016 में भाजपा की उन्होंने सदस्यता ली थे से पहले वो बसपा का हिस्सा थे मायावती के साथ काम करते थे यह आपको बताना चाहेंगे कि वकालत पेशा से कर चुके ब्रजेश पाठक रिश्यों और वकालत कर चुके MA और LLB कर चुके हैं उनकी पतनी और दो बेटियों की बात की जाए तो दिबेका वसामभवी उनकी बेटी और बेटा कार्तिक है परिवार में अगर बात की जाए तो राजधानी की महानगर शेत्र में परिवार के साथ वो रह रहे हैं पिदा के साथ संतान में पाच्वे नमबर पर ब्रजेश पाठक आते हैं राजनीतिक सफर की बात की जाए तो साल 1989 में उपाध्यक्ष वो चुने गए लखनाव वेश्व विज्याले में और इसकी बाद उनकी स्कूल की दिनों से ही पढ़ाई की समय से ही राजनीतिक सफर की उनकी शुर्वात हो गए साल 2004 से लेकर साल 2008 तक चौदवी लोकसभा के सदसे प्रथम बार निर्वाचित थे साल 2008 से साल 2014 तक राजसभा के लिए सदसे प्रथम बार निर्वाचित हुए साल 2017 मार्च में 17 वी विधान सभा के सदसे प्रथम बार निर्वाचित हुए किये गये थे उनकी मजबूती काफी जादा भाजपा के पक्ष मेर रही है वहीं उनकी पत्नी की बात के जाएं तो आपको बता दें उनकी पत्नी काफी ज़ादा प्रोफिशनल रही है आओ साथ चले जिसे एवंट में अपनी पत्नी के साथ जब रिजिश पाठक को स्पार्ट किया गया था चीप केस्ट उनकी पत्नी भी बनी थी और वो दोनों काफी जादा खुश नज़नाए थे नेक्शनाइन यूजन से ट्रिप्तिक रिपोर्ट जरूर लखनाओं में जो भाजपा की ताकत है वो कम हो गई है पहले साथ विधायक थे और इस बार जो हैं साथ में सिर्फ एक ही रह गया है और वो है केविनेट मंत्री इस वक्त ब्रिजेश पाठक बदलाब क्या किया जाएगा कि आप ब्रिजेश पाठक जिम्मेदारियों को बखो भी निभाए पाएंगे क्योंकि उन पर प्रेशर बढ़ गया है साथ से सिर्फ एक को चुना गया है लखनाओं से तो कहीं न कहीं लखनाओं में उनकी जिम्मेदारिया सबसे बड़ी है फलाल वक्त हो गया है आप सबसे इजाजत लेने का तमाम ऐसे ही देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहें नेक्स्ट टूनाइन न्यूस नमस्कार